नमस्कार, आज हम शुरू करने जा रहे हैं cdp की पी वाई क्यू क्लास, जिसमें आपकी cdp की एक क्विक रिवीजन हो जाएगी। वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट में आप भी साथ के साथ अपने आंसर देते रहिएगा। शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षक की भूमिका का सबसे अच्छा वर्णन करता है? ऑप्शन ए है आराम के लिए जगह बनाना, जहां बच्चे संवाद और पूछताछ के माध्यम से सीखते हैं। ऑप्शन बी, कक्षा में शिक्षक की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका अनुशासन को बनाए रखना। ऑप्शन सी, एक शिक्षक को निर्धारित पाठ्यपुस्तक का पालन करना चाहिए। या फिर ऑप्शन डी, पाठ्यक्रम को समय पर पूरा करने के साथ साथ दोहराने के लिए पर्याप्त समय देना महत्वपूर्ण है। इसको एलिमिनेशन मेथड से करें क्वेश्चन को, आंसर निकालते हैं इसका। जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट ऑप्शन है ए, आराम के लिए जगह बनाना और जहां बच्चे संवाद और पूछताछ, ये आपका पॉजिटिव हो गया। फिर है आपका कक्षा में शिक्षक की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका, जहां पर शिक्षक क्या करे, अनुशासन बनाए, ये आपका नेगेटिव हो गया। एक शिक्षक को निर्धारित जो पाठ्यपुस्तक में जितना उसका सिलेबस है उसको डिटरमाइन कर दिया है, ये आपका नेगेटिव होगा। पाठ्यक्रम को समय पर पूरा करने के साथ साथ दोहराने, उसको दोहराने के लिए पर्याप्त समय देना, ये क्या हो गया आपका नेगेटिव। तो इसमें से देखेंगे आपका आंसर क्या निकला, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर निकला। आराम के लिए जगह बनाना, जहां बच्चे संवाद और पूछताछ के माध्यम से सीखते हैं। जहां पर आपको ऑप्शन में संवाद, पूछताछ, चर्चा, समूह चर्चा, बच्चों से रिलेटेड ऐसी कुछ बातें दिखाई दें तो वो आपका आंसर पॉजिटिव माना जाएगा और वही आपका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी कक्षा समृद्ध शिक्षा को प्रोत्साहित करती है? ऑप्शन ए है पाठ्यपुस्तक सामग्री द्वारा संचालित और योजनाबद्ध अधिगम वाली कक्षा। ऑप्शन बी है वह कक्षा जिसमें प्रदर्शित विभिन्न प्रकार की सामग्री बच्चों की पहुंच से परे होती है, होने की सामग्री लंबे समय तक चलती रहे। ऑप्शन सी है वह कक्षा जिसमें खुली गतिविधि कोने हों और विभिन्न प्रकार के बाल साहित्य खुली अलमारी में रखे हों और जो दिन के साथ किसी भी समय प्राप्त किए जा सकें। ऑप्शन डी, अलमारी में अच्छी तरह संगठित सामग्री वाली कक्षा जहां सामग्री को एक सप्ताह में एक बार मुक्त खेल के लिए बाहर लाया जाता है। इसको एलिमिनेट करते हैं ऑप्शन को। पाठ्य पुस्तक सामग्री द्वारा संचालित, जो केवल आपकी पाठ्य पुस्तक संचालित सामग्री है, ये क्या हो गया आपका नेगेटिव। वह कक्षा जिसमें विभिन्न प्रकार की जो सामग्री है वो बच्चों की पहुंच से परे है, जब बच्चों की पहुंच से परे ही है कोई वस्तु तो उसका क्या बेनिफिट है बच्चों को, ये भी आपका नेगेटिव हो जाएगा। फिर है इसमें वह कक्षा जिसमें खुली गतिविधि कौन कोने हो, कोने हों और विभिन्न प्रकार के बाल साहित्य खुली अलमारी में रखे हों, जिसको बच्चों को जब भी मन करे उनका या किसी दिन के किसी भी समय वो उसको प्राप्त कर सके। ये आपका पॉजिटिव है। उसके बाद आपका नेक्स्ट है इसमें डी ऑप्शन कि अलमारी में अच्छी तरह संगठित वाली सामग्री वाली कक्षा जहां सामग्री को सप्ताह में एक बार मुक्त खेल के लिए बाहर लाया गया। ये भी आपका नेगेटिव है कि उसको सिर्फ सप्ताह में ही एक बार लाया गया और पॉजिटिव आपका सी था। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी <clears throat> positive हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कक्षा में पाठ्य पुस्तकों की भूमिका का वर्णन करता है? ऑप्शन ए है वे संसाधन रहित संदर्भ में सबसे आवश्यक अधिगम संसाधन बनाते हैं। ऑप्शन बी वे कक्षा में उपलब्ध संसाधन और संदर्भ सामग्री में से एक हैं। ऑप्शन सी वह एक राज्य राष्ट्र में अधिगम में एकरूपता बनाए रखती है। ऑप्शन डी वह अध्ययन के पाठ्यक्रम के बारे में शिक्षकों और माता पिता को मार्गदर्शन प्रदान करती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, वे संसाधन रहित संदर्भ में सबसे आवश्यक संसाधन बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या फ्रेमवर्क दो हज़ार पाँच ने अपनी समझ अपनी समझ डैश से प्राप्त की है। ये यहाँ पर देश नहीं है, ये आपका ये वाला खाली स्थान जिसको बोला जाता है वो आएगा, से प्राप्त की है। ऑप्शन ए संज्ञानात्मक सिद्धांत, ऑप्शन बी मानवतावाद, ऑप्शन सी व्यवहारवाद, ऑप्शन डी रचनावाद। इसका राइट आंसर हो जाएगा रचनावाद, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा में बच्चों को प्रेरित समझा जा सकता है यदि ऑप्शन ए है वह शिक्षक से स्पष्टीकरण प्राप्त करने के लिए प्रश्न पूछते हैं। ऑप्शन बी वे अच्छी तरह से वर्दी पहने स्कूल में आते हैं। ऑप्शन सी वह कक्षा में अनुशासन बनाए रखते हैं, या फिर ऑप्शन डी वे सभी उपस्थिति में नियमित हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, राइट आंसर आप ही दीजिए कमेंट में इसका, क्योंकि अभी अभी मैंने आपको ऑप्शन एलिमिनेट करना सिखाया है तो आंसर आपको ही देना चाहिए। चलिए आंसर देते हैं इसका। पहले ऑप्शन ए में क्या कह रहा है कि वह शिक्षक से स्पष्टीकरण प्राप्त करने के लिए प्रश्न पूछते हैं, जो कि आपका पॉजिटिव है। उसके बाद है कि वो अच्छी तरह से वर्दी पहने स्कूल में आते हैं। सी है वह कक्षा में अनुशासन, अनुशासन ये भी आपका नेगेटिव होगा। वे नियमित हैं, वे सभी उपस्थिति में नियमित हैं, ये भी आपका नेगेटिव होगा। तो राइट आंसर क्या निकला आपका? ऑप्शन ए, वह शिक्षक से स्पष्टीकरण प्राप्त करने के लिए प्रश्न पूछते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा बच्चों में अधिगम में सुधार करने के लिए सबसे अधिक उपयुक्त है? ऑप्शन ए है शिक्षक को वास्तविक जीवन स्थितियों पर बच्चों को एक दूसरे के साथ बातचीत करने में मदद करनी चाहिए। ऑप्शन बी है नियमित मूल्यांकन परीक्षा आयोजित की जानी चाहिए। ऑप्शन सी है शिक्षक को विभिन्न उदाहरणों और चित्रों का उपयोग करके विषय की व्याख्या करनी चाहिए। ऑप्शन डी है कक्षा में सभी प्रकार की शिक्षण सामग्री होनी चाहिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन, एलिमिनेट कर लेते हैं पहले। शिक्षक को वास्तविक जीवन स्थितियों पर बच्चों को एक दूसरे के साथ क्या करनी चाहिए? बातचीत करने में मदद करनी चाहिए। ये आपका पॉजिटिव निकला। नियमित मूल्यांकन परीक्षा, परीक्षाओं से क्या हुआ आपका नेगेटिव निकला। शिक्षक को विभिन्न उदाहरणों और चित्रों का उपयोग करके, यहाँ तक तो आपका सही है कि उसको जो शिक्षक है आपका टीचर है उसको चित्रों का प्रयोग भी करना चाहिए, उदाहरणों का भी प्रयोग करना चाहिए और एग्जाम्पल भी वो, वो लेने चाहिए उसको जो बच्चों के से रिलेट करते हों। उसके बाद क्या लिखा है इसमें कि उसकी व्याख्या करनी चाहिए। ये व्याख्या करना आपका नेगेटिव हो जाएगा, तो ये आपका ऑप्शन नेगेटिव हो गया। फिर इसमें कक्षा में सभी प्रकार की शिक्षण सामग्री होनी चाहिए। सभी प्रकार की शिक्षण सामग्री नहीं होगी तो क्या टीचर बच्चों को सिखाएगा नहीं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, शिक्षक को वास्तविक जीवन स्थितियों पर बच्चों को एक दूसरे के साथ बातचीत करने में मदद करनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुशासन जो अधिगम वातावरण में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है किस तरह की मदद करता है? ऑप्शन ए है बच्चों को उनके पाठ याद करने में। ऑप्शन बी है बच्चों को अपनी शिक्षा को भी नियमित और मॉनिटर करने के लिए। ऑप्शन सी है चुप्पी साधे रहने के लिए, या फिर ऑप्शन डी है शिक्षकों को निर्देश देने में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि बच्चों को अपनी शिक्षा को भी नियमित और मॉनिटर करने के लिए। पाठ याद करने में ये नेगेटिव हो गया आपका। चुप्पी साधे रहना, बच्चे क्लास में चुप रहेंगे तो सीखेंगे क्या वो। शिक्षकों को निर्देश, निर्देश आपका नेगेटिव हो गया, तो उसको नियमित करना ये क्या हो गया आपका पॉजिटिव। आंसर क्या निकला इसका ऑप्शन बी, कि बच्चों को अपनी शिक्षा को भी नियमित और मॉनिटर करने के लिए उसकी भूमिका निभाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आनुवांशिकता और पर्यावरण की भूमिका के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन ए है पर्यावरण बच्चे की भाषा विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ऑप्शन बी है विकास के कुछ पहलू आनुवांशिकता और कुछ अन्य पर्यावरण से अधिक प्रभावित होते हैं। ऑप्शन सी है सीखने और प्रदर्शन करने की एक बच्चे की क्षमता द्वारा पूरी तरह से निर्धारित की जाती है। ऑप्शन डी है अच्छी देखभाल और पौष्टिक आहार बच्चे के किसी भी जन्मजात विकार को दूर कर सकते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, विकास के कुछ पहलू आनुवांशिकता और कुछ अन्य पर्यावरण से अधिक प्रभावित होते हैं। आनुवांशिकता और पर्यावरण दोनों ही इम्पोर्टेंट हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैंने आपके पास पी वाई क्यू के कई सेट करवा दिए हैं। अगर आप इनको इनकी प्रैक्टिस करोगे, रिवीजन करोगे इनकी, तो आप देखना कि इनमें से आपको कितने क्वेश्चन मिलेंगे। इसलिए इन प्रैक्टिस सेट को आप ज़रूर पढ़ना। ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है जो पेपर में बार बार आए हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन पियाजे के सिद्धांत के अनुसार कहा नहीं जा सकता? ऑप्शन ए है बच्चे अपने पर्यावरण पर क्रिया करते हैं। ऑप्शन बी है विकास गुणात्मक चरणों में होता है। ऑप्शन सी है बच्चे अपनी दुनिया के बारे में ज्ञान का निर्माण और उपयोग करते हैं। या फिर ऑप्शन डी है निरंतर अभ्यास से अधिगम होता है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? विकास गुणात्मक चरणों में होता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी पूर्व संक्रियात्मक विचार की एक सीमा नहीं है? ऑप्शन ए है इसका एक सीमा नहीं है अनुत्क्रमणीयता। ऑप्शन बी है ध्यान केंद्रित करने की प्रवृत्ति। ऑप्शन सी है प्रतीकात्मक विचार का विकास। या फिर ऑप्शन डी है अहम मान्यता। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, ध्यान केंद्रित करने की प्रवृत्ति। कौन सी सीमा नहीं पूछा है इन्होंने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश के अलावा निम्नलिखित कारणों से खेल युवा बच्चों के विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। किस चीज़ के अलावा अलावा पूछा है इसमें से। ऑप्शन ए है वे नए कौशल हासिल करते हैं और सीखते हैं कि उन्हें कब उपयोग किया जाए। ऑप्शन बी वह अपने शरीर पर निपुणता प्राप्त करते हैं। ऑप्शन सी यह उनकी इंद्रियों को उत्तेजित करता है। या फिर ऑप्शन डी यह समय बिताने का एक सुखद तरीका है। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। ये जो है इसके अलावा ये नहीं इन्वॉल्व होगा, राइट आंसर इसका डी हो जाएगा। यह समय बिताने का एक सुखद तरीका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न बच्चों को गंभीर रूप से सोचने के लिए आमंत्रित करता है? ऑप्शन ए है विभिन्न तरीकों से हम कैसे इसे हल कर सकते हैं। ऑप्शन बी है क्या आप इसका उत्तर जानते हैं। ऑप्शन सी है सही जवाब क्या है। ऑप्शन डी है क्या आप इसी तरह की स्थिति के बारे में सोच सकते हैं। इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए, विभिन्न तरीकों से हम कैसे इसे हल कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प प्रगतिशील शिक्षा का सबसे अच्छा वर्णन करता है? ऑप्शन ए है परियोजना विधि, क्षमता समूह बनाना, रैंकिंग। ऑप्शन बी है करके सीखना, परियोजना विधि, सहयोग से सीखना। ऑप्शन सी है थीमेटिक इकाइयाँ, नियमित इकाई, परीक्षण और रैंकिंग। या फिर ऑप्शन डी है व्यक्तिगत अधिगम, क्षमता समूह बनाना या छात्रों की लेबलिंग करना। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा इसमें से?
करके सीखना, परियोजना विधि, सहयोग से सीखना। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रगतिशील शिक्षा के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन बताता है? शिक्षा स्वयं ही जीवन है। ऑप्शन ए जीवन सच्चा शिक्षक है। ऑप्शन बी स्कूल शिक्षा को यथासंभव लंबे समय तक जारी रखना चाहिए। ऑप्शन सी स्कूलों की आवश्यकता नहीं है, बच्चे अपने जीवन के अनुभवों से सीख सकते हैं। या फिर ऑप्शन डी स्कूलों में शिक्षा सामाजिक और प्राकृतिक दुनिया को प्रतिबंधित करे। तो आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, स्कूलों में शिक्षा सामाजिक और प्राकृतिक दुनिया को प्रतिबंधित करे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोहलबर्ग के सिद्धांत के योगदान के रूप में निम्नलिखित में से किसे माना जा सकता है? ऑप्शन ए है उनका विश्वास है कि बच्चे नैतिक दार्शनिक हैं। ऑप्शन बी उनके सिद्धांत ने संज्ञानात्मक परिपक्वता और नैतिक परिपक्वता के बीच एक सहयोग का समर्थन किया है। ऑप्शन सी है इस सिद्धांत में विस्तृत परीक्षण प्रक्रियाएं हैं। या फिर ऑप्शन डी है यह नैतिक तर्क और कार्यवाही के बीच एक स्पष्ट संबंध स्थापित करता है। इसका राइट आंसर हो क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन डी, यह नैतिक तर्क और कार्यवाही के बीच एक स्पष्ट संबंध स्थापित करता है। तो इसमें आपका नैतिक तर्क के बारे में जो है आपका किसने बताया है? कोहलबर्ग ने। और ये संज्ञानात्मक सिद्धांत आपका किसका है? जीन पियाजे का। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? Option D. Next question है, निकटवर्ती विकास का क्षेत्र संदर्भित करता है। ऑप्शन ए उस सीखने के बिंदु को जब सहयोग वापस लिया जा सकता है। ऑप्शन बी उस चरण को जब अधिकतम विकास संभव है। ऑप्शन सी उस विकासात्मक चरण को जब बच्चा सीखने की पूरी जिम्मेदारी लेता है। या फिर ऑप्शन डी एक संदर्भ को जिसमें बच्चे सहयोग के सही स्तर के साथ कोई कार्य लगभग स्वयं कर सकते हैं। इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी एक संदर्भ को जिसमें बच्चे सहयोग के सही स्तर के साथ कोई कार्य लगभग स्वयं कर सकते हैं। जब बच्चे खुद से करके देखेंगे उसको तब उसको पॉजिटिव माना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक उभयलिंगी व्यक्तित्व ऑप्शन ए समाज में प्रचलित रूढ़िवादी लिंग भूमिकाओं का पालन करता है। ऑप्शन बी स्त्री लक्षण वाले पुरुषों को संदर्भित करता है। ऑप्शन सी आमतौर पर माने गए पुरुष और स्त्री गुणों का समायोजन होता है। या फिर ऑप्शन डी दृढ़ और अहंकारी होने की आदत है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी आमतौर पर माने गए पुरुष और स्त्री गुणों का समायोजन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चे किसको छोड़कर अन्य सभी के द्वारा लिंग भूमिकाएं ग्रहण करते हैं? ऑप्शन ए है ट्यूशन, ऑप्शन बी है मीडिया, ऑप्शन सी है समाजीकरण, ऑप्शन डी है संस्कृति। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ट्यूशन को छोड़कर, क्योंकि वहाँ पर बच्चों को स्टूडेंट ही समझा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानकीकृत परीक्षणों की आलोचनाओं में से एक यह है कि ऑप्शन ए, वह बच्चे की क्षमता की स्पष्ट तस्वीर नहीं देते हैं। ऑप्शन बी, वे मुख्य रूप से मुख्यधारा की संस्कृति का प्रतिनिधित्व करते हैं और इसलिए पक्षपाती हैं। ऑप्शन सी, उनकी भाषा को समझना मुश्किल है। या फिर ऑप्शन डी, परीक्षण बड़ी आबादी पर लागू नहीं किए जा सकते। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, वे मुख्य रूप से मुख्यधारा की संस्कृति का प्रतिनिधित्व करते हैं और इसलिए पक्षपाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो आपका ये मानकीकृत वर्ड है ये भी आपका नेगेटिव है। एकाधिक बुद्धिमानी का सिद्धांत कहता है कि ऑप्शन ए, प्रभावी अध्यापन के द्वारा बुद्धि बढ़ाई जा सकती है। ऑप्शन बी, बुद्धि तेजी से बढ़ाई जा सकती है। ऑप्शन सी, बुद्धि कई प्रकार की हो सकती है। या फिर ऑप्शन डी, पेपर पेंसिल परीक्षण सहायक नहीं है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन सी की बुद्धि कई प्रकार की हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैसे कि आपकी हावर्ड गार्डनर ने बताई है आठ प्रकार की बुद्धि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षक सीखने के लिए मूल्यांकन और सीखने के मूल्यांकन दोनों का उपयोग कर सकते हैं। ऑप्शन ए, बच्चों की प्रगति की निगरानी करने और उनके सीखने के अंतराल को भरने के लिए उचित लक्ष्य निर्धारित करने में। ऑप्शन बी, बच्चों की प्रकृति और उपलब्धि स्तर को जानने में। ऑप्शन सी, बच्चे की सीखने की ज़रूरतों को जानने में और तदनुसार शिक्षण रणनीति का चयन करने में। ऑप्शन डी, आवधिक अंतराल ऊपर बच्चे के प्रदर्शन का आकलन करने और उसके प्रदर्शन को प्रमाणित करने में। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, बच्चों की प्रकृति और उपलब्धि स्तर को जानने में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सतत और व्यापक मूल्यांकन से संबंधित नहीं है? ऑप्शन ए है, यह बच्चों को धीमी या खराब या बुद्धिमान के रूप में चिन्हित करने में उपयोगी होता है। ऑप्शन बी, इसे भारत के शिक्षा के अधिकार अधिनियम द्वारा अनिवार्य किया गया है। ऑप्शन सी है, यह शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का एक अभिन्न अंग है। ऑप्शन डी है, यह विभिन्न शिक्षा क्षेत्रों में बच्चे की उपलब्धि पर केंद्रित है। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, इसे भारत के शिक्षा के अधिकार अधिनियम द्वारा अनिवार्य किया गया है, जो आपका सतत और व्यापक मूल्यांकन है, continuous comprehensive evaluation. Next question है, बच्चों में प्रतिभाशालिता डैश के कारण हो सकती है। ऑप्शन ए है अनुशासित दिनचर्या, ऑप्शन बी है आनुवांशिकता और वातावरण के बीच एक अंतःक्रिया, ऑप्शन सी है एक संसाधन समृद्ध वातावरण, या फिर ऑप्शन डी है सफल माता पिता। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, एक संसाधन समृद्ध वातावरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक आर्थिक रूप से वंचित पृष्ठभूमि से आने वाले बच्चों को कक्षा के माहौल की आवश्यकता होती है जो ऑप्शन ए बच्चों को उनकी क्षमताओं के आधार पर वर्गीकृत करता है, ऑप्शन बी उन्हें अच्छा व्यवहार सिखाता है, ऑप्शन सी उनके सांस्कृतिक और भाषाई ज्ञान को महत्व देता है तथा उनका उपयोग करता है, ऑप्शन डी उनकी भाषा के उपयोग को हतोत्साहित करता है ताकि वे मुख्यधारा की भाषा सीख सकें। आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उनके सांस्कृतिक और भाषाई ज्ञान को महत्व देता है। ये आपके सांस्कृतिक और भाषाई ज्ञान को महत्व देना पॉजिटिव वर्ड है, को महत्व देता है तथा उनका उपयोग करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा में सृजनात्मक और प्रतिभाशाली बच्चों के लिए आवश्यक हस्तक्षेप निर्भर करता है। ऑप्शन ए उन्हें अन्य बच्चों को पढ़ाने की जिम्मेदारी देने पर, ऑप्शन बी शिक्षक द्वारा अनुकूलित और प्रेरक निर्देशन तरीकों के उपयोग पर, ऑप्शन सी उन्हें अतिरिक्त समय दिए जाने पर, ऑप्शन डी उनके प्रति स्नेही होने के नाते पर। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी शिक्षक द्वारा अनुकूलित और प्रेरक निर्देशन तरीकों के उपयोग पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अति संवेदनशीलता बच्चों को सीखने में मदद करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा तरीका उपयुक्त तरीका नहीं है? ऑप्शन ए बेचैन होने पर अक्सर उन्हें फटकार लगाना, ऑप्शन बी है एक कार्य को छोटे प्रबंधनीय खंडों में तोड़ना, ऑप्शन सी है अधिकतम के अधिगम के वैकल्पिक तरीकों की पेशकश, ऑप्शन डी है उनके दैनिक कार्यक्रम में शारीरिक गतिविधि का समावेश। तो आपका इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन ए बेचैन होने पर अक्सर उन्हें फटकार लगाना। ये आपका अति संवेदनशील बच्चों को सीखने में मदद करने का उपयुक्त तरीका नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अलग अलग सोच वाले पैटर्न बच्चों की पहचान करते हैं। ऑप्शन ए है प्रत्यास्थी है, ऑप्शन बी है विकलांग है, ऑप्शन सी है डिसलेक्सिक है, या फिर ऑप्शन डी है सृजनात्मक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा जो बच्चे अलग अलग सोच करने वाले उनको क्या कहा जाता है? Creative child. तो क्रिएटिव चाइल्ड किस में आएगा आपका? क्रिएटिविटी में, सृजनात्मक है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षक द्वारा कक्षा में बच्चों के लिए समस्या हल करने के तरीके का वर्णन नहीं कर सकता? ऑप्शन ए है अभिसरण उत्तरों वाले प्रश्न पूछना, ऑप्शन बी है किसी विशेष समस्या को हल करने के बारे में अपनी विचार प्रक्रियाओं पर चर्चा करना, ऑप्शन सी है कुछ हल करते समय गलतियों को करने के प्रति ईमानदार रहना, या फिर ऑप्शन डी है सोच विचार परीक्षण और विभिन्न उत्तरों जैसे शब्दावली का प्रयोग करना। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए अभिसरण उत्तरों वाले प्रश्न पूछना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक संवेग है?
ऑप्शन ए उत्तेजना, ऑप्शन बी स्मृति, ऑप्शन सी डर या फिर ऑप्शन डी ध्यान। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी डर। यह एक संवेग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो मैकडूगल्स हैं उन्होंने आपके संवेगों के बारे में बताया है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसका, एक तीन वर्ष का बच्चा बताता है कि दूध बूथ पर एक मशीन द्वारा दूध का उत्पादन होता है। निम्नलिखित में से कौन सा बच्चे की समझ का सबसे अच्छा स्पष्टीकरण प्रदान करता प्रदान करता है? बच्चा कैसे समझ रहा है उसको, उसके बारे में क्या सोच रहा है? ऑप्शन ए है बच्चे का परिवार बच्चे को प्रेरक वातावरण प्रदान नहीं करता। ऑप्शन बी है बच्चे को दुनिया का बहुत सीमित ज्ञान है। ऑप्शन सी है बच्चे का जवाब दूध बूथ से दूध खरीदने के अपने अनुभव पर आधारित है। ऑप्शन डी है बच्चे ने गायों को कभी नहीं देखा है। तो बच्चा इसको कैसे स्पष्टीकरण करेगा? अपने अनुभव से। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बच्चे जब अपने अनुभव से कोई किसी काम को जैसे वो देखते हैं फिर उसको वो वैसा ही करने की कोशिश करते हैं। इसका राइट आंसर ऑप्शन सी है, बच्चे का जवाब दूध बूथ से दूध खरीदने के अपने अनुभव पर आधारित है। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.